हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका Life Science Cafe में स्वागत है। आज हम शुरू करेंगे डाइजेशन बेस्ड क्वेश्चंस, जिसमें सबसे पहले होगा कैलोरीफिक वैल्यूज़। कैलोरीफिक वैल्यूज़ जो कार्बोहाइड्रेट की होती हैं 4.1, प्रोटीन की 6.65 और फैट की 9.45 किलो कैलोरी पर ग्राम। ठीक है, ये तो इनकी वैल्यूज़ थी जो हमने देख ली, लेकिन हमें पता होना चाहिए कैलोरीफिक वैल्यूज़ होती क्या हैं। This is the amount of energy released or produced when 1 kilogram of fuel burn or any other substance is burnt in the presence of oxygen and the product of combustion are cooled to standard temperature pressure. इसकी ऐसा यूनिट होती है जो किलो जूल पर किलोग्राम होती है। ठीक है, तो कैलोरीफिक वैल्यू को हम आम भाषा में हम कह सकते हैं कि अगर हम एक किलोग्राम फ्यूल को बर्न करते हैं, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करते हैं और जो एनर्जी रिलीज होती है वो उसकी कैलोरीफिक वैल्यूज़ होती है। नेक्स्ट है essential amino acids. Essential amino acids amino acid होते हैं हमारी बॉडी में जिसे हम सिंथेसाइज नहीं कर सकते, हमें उन्हें अपनी डाइट में लेना ही होता है, मस्ट गेट फ्रॉम आउटसाइड, वो असेंशियल अमाइनो एसिड्स होते हैं। इस तरह से आपको असेंशियल फैटी एसिड्स भी मिलेंगे, असेंशियल और, और मिनरल्स भी मिलेंगे, तो वो हमें जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं, जो हम खुद सिंथेसाइज नहीं कर सकते, वो असेंशियल अमाइनो एसिड्स हैं यहाँ पे। ठीक है, नाइन असेंशियल अमाइनो एसिड्स हैं, ये सब के मैंने नाम लिखे हुए हैं, इनको याद करने की ट्रिक है ट्राई दिस वीआईपी मॉल। देखिए ट्राई को मैंने एक कलर में यूज़ लिखा हुआ है, ठीक है, इस ट्राई से है ट्रिप्टोफैन। उसके बाद टी अलग कलर में है तो यहाँ पे टी होगा थ्रियोनिन के लिए। ठीक है, एच आई एस को एक कलर में लिया है, ये है हिस्टडीन। तो इस तरह से मैंने जिन जिन कलर को और जो स्मॉल लेटर हैं उनको मैंने ब्लैक छोड़ा है और स्मॉल है वो कोई यहाँ पे अमाइनो एसिड्स को इंडिकेट नहीं कर रहा। Next is anatomical location of pancreas. Anatomical location pancreas की हम इस तरह से कह सकते हैं आम शॉर्ट में कि ये जंक्शन के पास प्रेजेंट होती है, स्टमक और ड्यूडेनम के जंक्शन के पास। ठीक है, लेकिन हम आ, कह सकते हैं कि जो पेनक्रियास है वो इलोंगेटेड है, टैपरिंग ऑर्गन है, मतलब थोड़ा सा मुड़ा हुआ है, देखिए यहाँ से टैपर्ड है ना थोड़ा सा, और जो हमारी बेली है उसके बैक में प्रेजेंट होता है। ठीक है, स्टमक के पीछे प्रेजेंट हो सकता है, होता है हम कह सकते हैं। जो राइट ऑर्गन है, राइट साइड है ऑर्गन का, उसको हेड कहते हैं, ये वाला पोर्शन। ठीक है, ये क्या होता है कि ये लाई करता है हमारे जो इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन और स्टमक का पार्ट है, वहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो इस तरह से अगर हमें इसका स्ट्रक्चर याद है तो हम आसानी से बता सकते हैं कि ये कैसा है, कहाँ प्रेजेंट है। ठीक है, तो ये पेनक्रियाज का है, ये लीवर जो लार्जेस्ट ऑर्गन है इसको भी हम स्टडी करेंगे और इनकी पोजीशन को भी स्टडी करेंगे। Next is crypts of Lieber Lieberkuhn, ठीक है। क्रिप्ट्स ऑफ लेबरकॉन क्या होता है? इंटेस्टिनल ग्लैंड है ये, ठीक है। ये भी सिक्रीट करते हैं एंजाइम्स को, म्यूकस को। ट्यूबुलर ग्लैंड होते हैं ये, जो कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं हमारी जो विलाई होती हैं वहाँ पे प्रेजेंट होती हैं। देखिए ये हमारी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है जिसे हम विलाई कहते हैं। इसके बीच में जो ये वाला पार्ट है ये क्रिप्स ऑफ लेबरकॉन है, ठीक है। एंटीबैक्टीरियल लाइसोजाइम सिक्रेट करते हैं, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, ये देखिए ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं आपको, ठीक है। ये स्मॉल इंटेस्टाइन में पूरे विलाई के बीच में प्रेजेंट होती हैं, occur throughout the small intestine. ये सब आपको लिखा हुआ मिल जाएगा बुक्स में, आप चाहें तो बुक्स पढ़ सकते हैं। अगर आपको वीडियो से अच्छे से समझ आ रहा है तो आप वीडियो भी देख सकते हैं, ठीक है। ये डाइजेस्टिव एंजाइम को सिक्रेट करते हैं। आप एक बार इस तरह से देख लेते हैं चीज़ों को तो आपको ज़्यादा टाइम के लिए याद रहती है। जो ये क्रिप्स होते हैं इसमें ये पेनेथ सेल्स और आर्जेंटिफिन सेल्स भी प्रेजेंट होती हैं। Next is accessory digestive organs. Accessory digestive organs वो होते हैं जो हमारे डाइजेस्टिव पार्ट का, जो डाइजेस्टिव ट्रैक है उसका पार्ट तो नहीं है, लेकिन हमारे खाने को डाइजेशन में हेल्प करते हैं। हमारे, हम जो खाना खाते हैं उसे डाइजेस्ट करवाते हैं। इसमें टंग आता है, स्लेवरी ग्लैंड आता है, फिर पेनक्रियाज आता है, लीवर और गॉल ब्लैडर, ये सब आते हैं। एसेसरी ग्लैंड्स होते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम के <clears throat> हिस्सा कह सकते हो, लेकिन डाइजेस्टिव ट्रैक का हिस्सा नहीं होता वो। आपने याद रखना है, एसेसरी ग्लैंड्स जो हैं डाइजेस्टिव सिस्टम का हिस्सा है, लेकिन डाइजेस्टिव ट्रैक का हिस्सा नहीं है। एसेसरी ग्लैंड जो डाइजेस्टिव सिस्टम के हैं वो मैंने पहले बता दिया, लीवर, गॉल ब्लैडर, पेनक्रियाज और इसमें टंग भी आता है। लीवर जो होता है राइट पोर्शन जो होता है एब्डोमिनल कैविटी का वहाँ प्रेजेंट होता है, जस्ट बीनीथ द डायफ्रागम, और जो स्टमक का टॉप है, इंटेस्टाइन का टॉप है, वहाँ पे प्रेजेंट होता है। Next is Cowper's gland. Cowper's gland क्या होता है? पी शेप का ग्लैंड होता है, मटर के दाने जितना ग्लैंड होता है। प्रोस्टेट ग्लैंड के इंफीरियर प्रेजेंट होता है और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का ये पार्ट होता है। ये क्या करता है? ये थिक म्यूकस सिक्रीट करता है इजैकुलेशन से पहले, जो कि स्पॉन्जी यूरेथ्रा में इजैकुलेट हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा डाइजेशन के स्टेप। डाइजेशन जो हमारा होता है वो कितने भी स्टेप में पूछ सकते हैं आपसे, लेकिन हम जो बेसिक हैं सिक्स वो करेंगे यहाँ पे। फर्स्ट इज इंजेशन. इंजेशन का मतलब होता है जो हम खाना बाहर से लेते हैं, हमारे मुंह में जो जाता है वो प्रोसेस, वो स्टेप इंजेशन कहलाता है। प्रोपल्शन है एक्शन ऑफ ड्राइविंग और पुशिंग फॉरवर्ड, जो हमारे ओसोफेगस है उसमें जो खाना मूव करके जाता है उसे प्रोपल्शन कहते हैं।
अब देखिए, जो हमारा डाइजेशन है उसमें मैंने फिज़िकल और मैकेनिकल डाइजेशन अलग से लिया है और केमिकल डाइजेशन को अलग से लिया है। फिज़िकल और मैकेनिकल डाइजेशन है उसमें माउथ से शुरू होता है, जिसमें हम खाने को चबाते हैं, और जो केमिकल डाइजेशन होता है उसमें खाने को इतना सिंपलर न्यूट्रिएंट्स में तोड़ा जाता है कि वो हमारी सेल एब्जॉर्ब कर सके, वो होता है केमिकल डाइजेशन। ये एंजाइम्स की मदद से होता है, ठीक है। लेकिन जो डाइजेशन है वो हमारा माउथ में ही शुरू हो जाता है, वहाँ सलाइवा में मिक्स हो जाता है उसमें, और वहाँ पे सलाइवरी अमाइलेज भी मिक्स होना शुरू हो जाता है, वहीं पे डाइजेशन शुरू हो जाता है। उसके बाद आता है एब्जॉर्प्शन। जो डाइजेशन हो चुका, हमारा खाना जो पच चुका, अब उसे सेल एब्जॉर्ब करेंगी, और ये काम होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत में। इसका मतलब होता है कि जो वॉल होती है स्मॉल इंटेस्टाइन की, वहाँ से ये खाना ब्लड स्ट्रीम में, हमारे खून में चला जाता है, और जो खाना अनडाइजेस्टेड रह जाता है वो बाहर निकल जाता है, उसे कहते हैं डिफिकेशन, ठीक है। उससे पहले जो स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेशन हुआ, एब्जॉर्प्शन हुआ, उसके बाद कुछ ऐसा खाना बचा है जिसमें पानी है और <clears throat> अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल्स हैं, तो वो अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल और वो जो पानी है उसमें मैक्सिमम पानी जो हमारी बड़ी आंत होती है, लार्ज इंटेस्टाइन होती है, वो एब्जॉर्ब कर लेती है और बाकी को निकाल देती है। जो फर्स्ट स्टेप था इंजेशन, वो फूड एंट्री होती है, उसे ही इंजेशन कहते हैं। नेक्स्ट स्टेप is malnutrition के बेस पे बहुत क्वेश्चन आते हैं। ये एक ऐसी कंडीशन है जो हम डाइट खाते हैं उसके बेस पे होती है। वो डाइट या तो न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है उस डाइट में या बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ऐसी डाइट हेल्थ प्रॉब्लम क्रिएट करती है। Impairment of health due to improper intake of food and nutrients. इसमें ये डाइट किसी एक एक न्यूट्रिएंट की वजह से नहीं होती है, कैलोरीज़ की वजह से होती है, protein, carbohydrate, fat, vitamins, minerals, इसमें सब कुछ आता है। लेकिन इसमें आपको जो याद रखना है वो अंडर न्यूट्रिशन भी होता है, ओवर न्यूट्रिशन भी, माल न्यूट्रिशन में ये दोनों चीज़ें आती हैं, तो आपको ये हमेशा याद रखना है। ज़्यादातर बच्चे गलती करते हैं कि वो सोचते हैं कि अंडर न्यूट्रिशन मतलब अगर हमारे शरीर में कमी है तो ऐसी हालत होती है, लेकिन नहीं, ये ओवर न्यूट्रिशन की वजह से भी होती है। जब हम कुछ खाना ऐसा खा लेते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स हैं और हम उसे हजम नहीं कर पा रहे, ले नहीं पा रहे हैं, तो वो भी माल न्यूट्रिशन कॉज करता है। Next is lower oesophageal sphincter. ये मसल्स का बंडल होता है जो हमारी ओसोफेगस के एंड पे प्रेजेंट होता है, जहाँ पे ओसोफेगस स्टमक से मिलती है। ये क्या करता है, इसका मेन काम होता है प्रिवेंट करना, एसिड या स्टमक कंटेंट को बैकवर्ड ट्रैवल करने से रोकती है ये, और ये वॉलेंट्री कंट्रोल में नहीं होती हैं ये वाली। देखिए इस डायग्राम में आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये जो हमारा ओसोफेगस है और ये हमारा स्टमक है, तो मैंने बताया था स्टोम जो ओसोफेगस है उसके बेस पे प्रेजेंट होती हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है लोअर ओसोफेजियल स्फिंक्टर, ठीक है। ये हमारे खाने को वापस जाने से रोकती हैं, ये क्लोज हो जाती हैं। इसमें एक अपर ओसोफेजियल स्फिंक्टर भी प्रेजेंट होता है जो ओसोफेगस के अपर पार्ट में प्रेजेंट होता है, यहाँ पे ये दिखाया गया है, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you for watching Life Science Cafe.